स्वागत है Gulf Idea चैनल में। अगर आप देश दुनिया की खबरों से पल पल अपडेट रहना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, जो कतर की सबसे बड़ी अभी अपडेट आ रही है दोस्तों, कतर के जो ministry of public health department है उसने अनाउंस किया है कि अगर कोई भी शख्स वहाँ पे कोविड नाइन्टीन का फर्स्ट डोज और सेकेंड डोज ले चुका है, मतलब जो पहला वैक्सीन और दू-, दूसरा वैक्सीन ले चुका है और उसका सेकेंड डोज होने के बाद छः महीने बाद उसका हो चुका है सेकेंड डोज होने के, तो वो booster vaccine Covid nineteen vaccine ले सकते हैं। इसकी जो प्रोसेस है लेने की, उसमें आपको आठ महीने तक आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो बूस्ट करेगा। मतलब जो पहला डोज और जो सेकेंड डोज ले चुके हैं उन उनके बीच में जो सिक्स मंथ का डिफरेंस है, मतलब जो सेकेंड डोज लिया है और उनका छः महीना हो चुका है, तो वो बूस्टर वैक्सीन ले सकते हैं। उसका जो इम्यून सिस्टम है वो बेहतर हो जाएगा और उन्हें दोस्तों कोई भी वहाँ पर कतर में किसी तरह की भी परेशानी ना होगी, ना ना कहीं भी अब जाएंगे तो आपको एंट्री मिल जाएगी। इसलिए जो भी शख्स वहाँ पे पहला डोज़ या सेकेंड डोज़ ले चुके हैं तो उन्हें बूस्टर वैक्सीन लेना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप नहीं लेते हैं तो आप पर बहुत जगह आपको रोक लिया जाएगा। और इसकी दोस्तों जो प्रक्रिया, जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गई है। अगर आपको वैक्सीन लेना है तो दोस्तों, तो वहाँ के जो ministry of public health department जो नंबर हेल्प हेल्पलाइन नंबर जारी किया है, आप उससे फ़ोन कर सकते हैं, जो कि इसमें P H C C hotline number है four zero two seven seven zero double seven. इसमें आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन के लिए। आपको दोस्तों आप अपने मोबाइल नंबर आपको वहाँ पे रजिस्टर करना होगा, फिर आपको एक मैसेज आएगा कि आपको कहाँ पे अपना वैक्सीन लेना है, किस सेंटर पे लेना है, आप वहाँ पे जाके ले सकते हैं, या फिर कोई भी वहाँ पे हेल्थ सेंटर है तो वहाँ भी जाके ले सकते हैं। और अपने अपने मोबाइल में आपको एहतराज़ ऐप इंस्टॉल करके रखना होगा। जब आप बूस्टर वैक्सीन ले लेंगे, मतलब दोस्तों फर्स्ट डोज़ ले लिए, आप सेकेंड डोज़ ले लिए और सेकेंड डोज़ ले, लेने के बाद आपका छः महीना हो चुका है तो आप बूस्टर वैक्सीन ले सकते हैं। फिर बूस्टर वैक्सीन जब आप ले लेंगे तो आपके एहतराज़ ऐप में ये शो किया जाएगा कि आप बिल्कुल, आपका जो इम्यून सिस्टम है बिल्कुल स्ट्रांग हो चुका है, आप कहीं भी कहीं भी जा सकते हैं, आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। आपके एहतराज़ ऐप में दोस्तों गोल्ड वैक्सीनेटेड स्टेटस शो करेगा जब आप बूस्टर वैक्सीन लेंगे। फिर दोस्तों कतर की जो अगली अपडेट आ रही है, कतर जो है अपना प्रेसिडेंसी अरब को दे दिया है, मतलब जो कतर का जो अपना प्रेसिडेंसी है वो लेबनान को दे दिया है। इसमें दोस्तों ministry of state of energy भी शामिल थे। फिर दोस्तों कतर की जो अगली अपडेट आ रही है, कतर के जो सीएमसी डिपार्टमेंट है, सेंट्रल म्यूनिसिपल काउंसिल डिपार्टमेंट, उसने दोस्तों एक मीटिंग बुलाई है कि अगर कि दोस्तों सलवा दुखान रोड में जो भी एक दूसरे में कनेक्टेड है, उनमें उनमें जो भी प्रॉब्लम है, उनमें जो भी काम बाकी है वो चालू करने का फ़ैसला लिया गया है, जो कि वहाँ के आने जाने और और ट्रैफिक में कोई भी परेशानी ना हो, इसलिए दुखान रोड और सलवा रोड को बनाने का फैसला लिया गया है। फिर कतर की अगली अपडेट आ रही है, जो वहाँ के नेशनल कमेटी है उसने एक इंस्पेक्शन प्रोग्राम चालू करने का फैसला लिया गया है। इसमें ये फैस इसमें ये फ़ायदा होगा कि वहाँ पे जो हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहाँ पे जो भी वहाँ पे जो भी प्रॉब्लम हो रही है या फिर जो भी प्रॉब्लम होती है उन्हें दूर दूर करने के लिए एक कमेटी बनाई जा रही है, जो कि इन इस कमेटी का नाम है दोस्तों नेशनल कमेटी इंस्पेक्ट। मतलब वहाँ पे जांच किया जाएगा कि वहाँ पे किसी तरह की लोगों की कोई परेशानी तो नहीं हो रही है, उसे दूर करने के लिए वहाँ पे ये सारा प्रोग्राम रखा जा रहा है। और जो भी हमारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट में जिसकी भी प्रॉब्लम है वो अपनी शिकायत कर सकते हैं और उनकी शिकायत को दूर करने का हमारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट की जिम्मेदारी होगी। इसी तरह रोज़ आप गल्फ़ कंट्री के बारे में रोज़ अपडेट लेना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।